नमस्कार दोस्तों स्विंग मशिन गुरू में आपका सबका स्वागत है और मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ सिंगर का आटोमेटिक मशिन जो मॉडल नमबर है सिंगर 8280 यह काफी कस्टमर यूज करते हैं काफी की रेक्वाइमेट भी थी कोई एजट मशिन आटोमेटि एक प्रवाइमें करें जो सकते हैं तो आप देखी सकते हो आपके स्क्रीन के ओपर मॉडल रखा गया है सिंगर 8280 यह पर देखी है मॉडल नमबर दिया गया है जैसे कि ऑनलैन सर्च कर देदो आपको यह मॉडल नमबर मिल जाता है काफी अच्छी मशिन है इसमें इसमें आ आपको अगर पाइपिंग करने तो पाइपिंग भी सारे फॉंशन इसमें दिये गए तो मैं आज आज आपको इसको डेमो के बारे में बेसिक जानकारी और एक नॉर्मल डेमो आपको करकर ने बताने वाला हूँ तो आईए सबसे पहले मशिन के मॉडल के उपर जाते हैं और आपको सारी चीजे मैं समझाता हूँ सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पर ब्रांडिंग के एक सिंगर की एक ठ्रेट टेंशन का बटन दिया जिस पे नंबर लिखे हुए है यह देखें जैसे कि यहाँ पर देखें यह थ्रेट टेंशन का बटन है जिसे हमें हमेशा मेंटेन करना पड़ता है स्टीच कभी लूस टाइट आती उसके लिए दूसरा एक जो नॉब दिया गया है वह लेंथ नॉब है जिसमें आपको टाके की लेंथ चोटी बड़ी करन करते हो और एक रेट पोश्म में फोर स्टेप या थर्ड स्टेप दिये गए इसे कहते हैं बटन होल्ड मत यह सारी स्टम इसमें दी गई है तो अब आपको लायू इस पर डेमो देने वाला हो जिसमें आम आपको सारी चीजे करके बताने वाले तो आईए सबसे पहले बेसि फूट का नामें पीको फूट साडी और दुपटे मेन यह फूट उपर आदे के लिए लाए तीसरा फूट आता है वो आता है आपका पाइपकी करने के लिए अगर आपको बूत करने तो भी आप यह सारी और घृट टू लेब इसे थे यूजि कर सकते। काफी कंपणी के मशीन में अगर फूट देते तो सिंगल फूट देते, सिंगर एक एक एंसा मशीन है जिसे आपको यह टूइनग के बता हूँगा कि बटन स्टीक केसे किया जाता है और यह आता है stitch opener जैसे कि आपको काज बनाने काट करना है तो काट करने के लिए stitch opener का भी यूज़ होता है जैसे कि चोपनर तो अभी यह है foot controller आपको foot control दिखा यह पर इसे foot control का जाता है जिससे machine आपकी operate होती है और यहाप पर Courtney attach करना पड़ता है यह दिकें क्यावड पर के लिए तो हम हम आते अभी जैसे कि आıkको डिमु वाला नहीं आता है तो हम अमारे चैनल पर जाके इसका डेमो देख सकते हो प्रापर आपको देखने विल जाएगा तो यह सबसे बेले यह मैंने आपको इसके अंदर प्रेश करना है ज्यादा फोर्स नहीं करना एक नॉर्मल ही अटेच करना है यह हो गया अट्याच यह आप स सारी में एक LED लाइट दी गई है कभी आप थ्रेडिंग करते हो या कपड़ा चला तो यहां पर एक लाइट दिया गया दिखिए एक LED लाइट है जिससे अपका फूरा करोगे तो थ्रेड की कोड़ी आपने आप आ गया जाएक तो इसके लिए इसे अटेच करना है तो आते शटल पे तो नीचे का शटल का पॉशन है सबसे पहले यह देखिए इसे कहते हैं स्ट्रेशन बॉक्स जो ऐसे से बॉक्स के लिए दिया गया है इसे हमें लेफ साट करते हैं मतब सारे स्टिचेस होती है इसमें यह निकालने के लिए यह क्लिप खीचना है तो यह बॉबिन केस निकल जाएगी निकल गई और इसके अंदर आती है यह प्लास्टिक बॉबिन तो खास इसमें एक चीज बता रहा हूं मैं आपको के हर मशिन के साथ कंपनी आपक पर्चेस कर सकते हो तो हम आपको सबसे पहले बताएंगे कि आटमेटिक बॉबिन वाइंडर के से यूज किया जाता है तो हमें इस बॉबिन को भरना है तो सबसे पहले दीखें बॉड़ी के ऊपर देखें यहां पर आपको एक स्कूरू लगा हुआ हुआ है जो बॉबिन के लिए यहां पर देखें एक ड्राइग्राम बना हुआ है किसे इस त्रेट को इस सट जाना है तो आपको क्या करना है इस त्रेट को यहां से यूटन ओनली फॉर यूटन करना है यह कि यूटन हो गया क्लॉक्वाइस थोड़ा सा बॉबिन के अंदर त्रेट रिवाइं त्रेट करेंगे तब इस से राइट साट क्लिक करेंगे यह यह आपको थे अपको पर अपरेट करने जिसकी मैंने पेर में अक्सिलेटर दिया गया है इसे मैं परेश करूंगा जिए यह आ फुल फिल होके जितना स्पीड अप करोगे उतना त्रेडी जाता रहे है यह बॉबिन फिल हो रही है अटमेटिक लिए फ्रेड अपड़न अपड़न होके एकका प्रॉपर होरी जाती है बॉबिन इसके बगल में एक वाइट करका जिए इससे इसे स्टॉपर का जाता जिसके बॉबिन फिल बने का आटमटिक फोगेगी यह देखें एक कम धीर देरे स्टार्ट हो गया अब इसे कैसे निकलना जिसे अपने बॉबिन भर आव इसे इसे रिवस प्रोवस करना है कि यह पे कटर दिया है काफी कस्टमर को सीजर के यूज करने की जरूत नहीं इस थ्रेट को ऐसे के धागा कट जाता है अभी बॉबिन में कैसे धागा डालना है यह देखिए यह हमारी बॉबिन केस इसके अंदर आपको इस बॉबिन को डाल दिया यह पर एक ग्रीब दिया है छोटा सा इस करना है यह प्रोसेस आप कंप्लेट नहीं करते हो तब तक धागा उपर नहीं आएगा और मशिन आपके स्टार्ट नहीं होगी अभी जो उपर के रोड दिख रहे है आपको यह बॉबिन केस की तो अभी इसके अंदर केसे अटेच करना है यह दिखा रहा हूँ दिखे बॉ और यह बन उसके बाद एक सेशन बॉक्स को भी आप अटेच करते हो यह अगया हमारा बॉबिन प्रसेस अभी आते हम थ्रेडिंग पर तो थ्रेडिंग के लिए आपको देखा रहा हूँ मैं आपको सबसे पहले बताया था कि यह बॉबिन वाइंडर के लिए यूज करना है तो देखें यहाँ और लिखह AI फर्स्ट यहालसे फर्स्ट आए मिश के बाद को लिख लिखा हूँ है सेकंड सेकंड का एरो निचा है तAKE आए उसके बाद लिखा है त्षीर थी धीए ईूटनow अब यहाँ फोर्थ तरा दिया गया थैंग आए चाह सेब सेल आपको तो मैं आपको झैज की इस लिवर ईबुट यहां सबसे इसी विल को अपने साढ़ बोंना है तो कि इस सब्सक्राइब ति मतकुत गुन करता है। इप पर आने के बाद आपको ठेट के से डालना देखिए यह राइट्ट लेफ्ट आएगा अटमाइक चला जाएगा ऊसके बाद आते नीचे नीचे इस ग्लाप के नीचे दीखें आप एक क्लिप दिए यह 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 निडल क्रायम के नीचे एक लीप दीऊ है और इस रहरा है अब नीचे जाँ है कि अब कैसे करना है इस विल को आप घुमाते हो निडल को एक वन टाइम डाउन करना है और सिर्फ थ्रेट को अभी खीच आए देगे में थ्रेट कीच रहा हूं निचे खत्रेट आइडमाटिकली उपर आ गए यह इजी प्रोसेस हो गए स्टार्टिंग करने के लिए हो गया अभी हम स्टार्ट करते हैं मशिन का बेसिक डेमो तो सबसे पर लाइक मैं छोटा सा मट्रियल ले लिए यहां पर रखने की अब आते हैं सिलेक्टर नौक पे तो सबसे बिल आपको देखना है सिलेक्टर में आपको पूंसरी डिजाइन यूज करने हैं हम फिलाल तो स् पर्द साथ है कि छोटे बड़ी करने के लिए यूस रोता है वंट टू फोर तक फरस्स सेकंड थर्ड चोटा चाहिए वन पे उससे बाड़ा टू उससे बाड़ा थी उससे बाड़ा फ्रोट तो सबसे बड़े चले स्टार्ट करते हैं सबसे बहुत करना है यह तूस्ट करना है जैसे कि आपकी मशिन दागा लॉक कर देगी तो यह हो गया तो अभी देखिए स्टार्ट से लाई हो जाए है आप इस पर देख से देखिए कि इतनी छोटी सी लाई है है ना तो यह वन पर हमने उसके अभी हमार बारी आते टू पे तो हमने इसे टू पर रखते तो प पर देखिए टू पर उससे बड़ी हो गई अब आए बारी आएगी थ्री कि यह प्रॉपर आपको इसले दिखा रहा हूं कि आप कंफ्यूज ना इसले मैं आपको बता है त्री वाली उससे बड़ी होगी और लास्ट आती है फोर इसले यूज किया जाता है कभी आपको कच स्टीच लें चार टाइप की स्टीच लें जाती है जैसे कि मैंने आपको बता है तक यह आपको रिवर्स फॉर्ट का बटन है तो यह कभी उसकरना है जैसे कि मैं थ्री पर रखके स्टार्ट किया इससे प्रेश करते हो तो यह कपड़ा पीछ से आगे पीछे यह लॉक होग है तब ही जिग्जाग उसकरेंगे लेंग को फिर से हम वन पर रखेंगे यह वन पर चुटी जिग्जाग है जिसकी लेंद काफी कम दी गई है कि आपको दिख रही होगी अगर मैं इससे स्टॉप करके वापस इससे टूप रखता हो तो यह लेंद और बड़ी हो जाए है भी अपने साजी शिलाई में उसकी तो यह वह हैं और बढ़ा दो इसके तीन पर बड़ी हो जाएगी और फोर फे इसके अब देखिए यह टीच लेंद देखिए यह आपको यहाति है पीको में भी यूष फो थी डिजागी जिग्जेग की पीको में इसकी पीको मैं आपको करके बताँगा आपको रेगुलर डिजयन के बारे में बतारो कितनी सिची सिच में आती है अब आपको पता तो चल गया कि लेंद के सिद्ध कर ना है मैं आपका बागी सारी डिजयन करते हैं करते हैं इसके बाद आती है दूसरी इको टाइप पी डिजाइन काफी फिनिशिंग के साथ डिजाइन आती है इसकी आप किसी भी प्लेन कुछते पर वर्प के डिजाइन कर सकते हो पुड़ता हो या कुछ भी हो करते हैं अलग अलग प्रेट से कॉंट्रास प्रेट लेकर उसके बाद आती है इसके बाद में आपको एक रिक्दम अच्छी सी डिजाइन बताने वालों यह हाप पून करके जाए जाता है इसको हम 0.5 के बीच में रखेंगे यह क्रेटिव डिजाइन है कि इतनी क्रेटिकल होगे उसका टाइम लग सकता है क्योंकि कोई मोमें इनमें टाइम लगता है आप यह डिजाइन देखें पुरी अमर्य टाइप के स्टीचेस है यह काफी अच्छ डिजाइन है आप किसी भी वर्क में कर सकते हो तो यह हो गया हमारा इस शिचेस दूंगे इसे अपको बताएंगे दूसरे अटेश्मेंट की किसे इसमें लगते हैं किसे इसलिद निकाला यहां तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा है यह एक सिनेपन दिया ओए इस स्नेपन को अपने सब्सेट्र हल्क असा क्लिक कर दो फूट आटमेट ली नीचे गिर जाएगा तो देखे इन गिर गया है अभी इसके बीच में गृप है कि घ्रीप को देखी मैं आपको बता रहा है ये पौल बिटाना कैसे कि बिठाना कैसे तो इमें बता रहा हूं अधिके एक गृप के नीचे इस रोट को बिटा दिया मैंने बराबर और ये लिफ्टर जो आता है इस लिफ्टर को आपको डाउन करना है यह वाला लिफ्टर बिठाने के लिए हमारा इसका यूज करना है इससे डाउन कर गए तो आटमेटिकली बैठ जाएगा थोड़ा सा देखे इस लिफ्टर को मैंने डाउन किया और फूट कंट्रूर पर अटेच तो यह देखे अपने बटन होल केसे बनता है तो मैं बताने जा रहा हूँ तो यह स्लाइडर फूट होता है इसे अटेच करने के ताम पर कोई दिक्कत ने आएगी आप इससे आगे रखके भी अटेच कर सकते हैं जब हम बनाएंगे तो कैसे बनाने वह आपको दिखाने वाला हूँ तो आईए इ मसली से पीछे करते हो तो जितना स्केवर आगए बनता है उतना होल बनता और पीछे कर दिया जितना स्केवर सकेवर बनेगा इतना पीछे अब आते वह सिलेक्टर पैटन क्या सेलेक्टर करना है तो यह सबसे पहले करना यहां यह फर्स टेप यह फर्स लिखा हुआ है यह है यह फिर आएगी बरी Genesis प्रकन की सेकंड नीचे लेफ रैट लेफ रैट करके लॉक करेगा फिर बारी आएगी थी की थी आटमेटिक ली उपर जाएगा और फिर फिर से लॉक करेगा मतले पूरा स्क्योर बनेगा वन टू त्री और यह फोर यह हमने सबसे बहुत से बहुत कि आप फर्स पर और देखेगे त्री आटमिली पीछे जा रहा है यह रहान तक आजीव स्टउप करके लग waż लोग और एक में बात में आपको बता दू अभी कपड़े के अंदर हो तो यह सिलेक्टर नॉब आपको नहीं घुमाना है सबसे पहले आप इसे विल को घुमा के सुई अप कर लो यह सुई देखिए आप की आप हो गई बराबर तो अप होने के बाद ही इसे आपको घुमाना है तो यह थर्ड थर्ड अटमडिक लिए उपर जाएगा जासे हमने स्टार्ट के अबहां तक आपको अपरेट करना है अब बचा फॉर्थ तो फॉर्स स्टेप प्याते सीम टू जैसे लॉग करेगा लेफ रेट लेट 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 यह हो गया हमारा बटन हो आप देख सकते हैं यह बाहर निकालना है यहां से कट देखिए यह आपका बटन होल रेट हो गया मैं इसको पहले फिनीशिंग करके आपको कट करके बतादूँ हूं जो बागी के थ्रेड हुते हैं आपको इसको फिनीशिंग करनी है अ को गया तो देखिए यह पर्फिक्ट बटन होल बन गया अगर आपको छोटा चुए तो आप स्लाइ तो यह दूसरे फूट के बार में आपको बता है बटन होल के लिए इसे भी निकाले कि सेम प्रोसीजर है इसे भी निकाला तो इसे प्रेश कीजिए यह निकल गया यह हो गया हमारा सेकर्ड फूर्ट तीसरा फूट जो आता है वह आता है पीको करने के लिए साड़े और दूपट जिए चोटे से बड़ी होती गई है तो आपको यहा पर रखना है तीसरे पॉइंट पर यूज़ करना है और लेंट को रखना को टूप यह हो गया लेंट बराबर तो यह देखिए हमारा दूपट्टा दूपट्टे की बॉर्ड़र है अगर कभी काफी खराब हो तो दूपट्टा तो से पहले कट करके स्टीच करना नहीं तो काफी जो थ्रेड आते हैं इसमें अटक जाएंगे तो देखिए यह बॉर्डर है तो मैं बॉर्डर को पहले पिको के फूट के अंदर अटेच कर रहा हूं यहां पर हो गया कपड़े को काफी बाहर नहीं रखना इसके बादर पे रखना यहां पहीं देखी के प्र नेडल कपडे के अंदर जाएगी एक बार कपड़े के बाहर मतलब अपडवन होगी जियागी वह गई अभी जो क्लिप है यहां से कपड़े को हल्का सा यहां से टन देखिए मैंने से फ्लैट नहीं किया है मैंने यह से खड़ा रखा हुआ तो आपको इसे रखना है देओ पर्फेक्स टीच होगी आपको कुछ करने की जरुट नहीं और कपड़ा कितने की जरुट नहीं बस ही यहां से टर्न करो और सीधा जाने दो कि बार-बार आपको कपड़े मोड़ने की कोई जर्वत ने एक बार स्ट्रेट पर आटोड़ी लिए जाता रहे हैं अगर आपको नहीं हो अगर आपको पीको नहीं आ रहा है तो यह उंगली का इस्तमाल करना यहां पर रखने के लिए यहां पर रख दिया बजी कि अपर भी बार बार इसको टान होके जाएगा आपको टान करने की ज़र रहे हैं कपड़े को फीच ही रहा हो तिर्फ सर्फ कर रहा है इसलिए कि कपड़ा कई पाटके नहीं हो गया हमारा पीको आप देखें तो पीको कैसे हुआ है यह देखें फूल फिनिशिंग में पीको आया हुआ है ना चोटा है ना बढ़ा है देखें कि बराबर यह स्टार्टिंग से आपको बता रहा है यह पीको कांट्रस का पड़े में देखो के तो और काफी अच्छा लगता है तो यह हमारा हो गया पीको फूट का पीको यूस तो इसके बारे में आपको बता दिया अब इससे निकाल लाए तो सेम उसी तरह इसे भी नि और कि फूट करती है तो इसमें पॉट होता है यह राइट टो लेफ दोनों साइड यूज़ता है अपको जिस साइड कउसरे लगता है उससाड़ आप युज परताने वाला हो तो इसे भी एक में में चीज बता हो एक काफी लंबी रोड है तो इसके बीच में ग्रीप दिय कोई डीजाइन होनी नहीं चाहिए अगर डीजाइन आप रखके अप्रेट करते हो उसी समय और ब्रेक हो जाएगी तो आपको यूज करना है रेगुलर स्टेट से लाए और इसमें तीन पर तो अभी पीको का थ्रेड तो काफी यूज करते हैं अगर आपको पीको का थ्रेड ऐसे लिए तो इसी स्टीच करके बताएं ती इसी स्टीच का यूज करके पाइप कैसे बनाई जाएं तौई देखिए सबसे पहले हैं यह पाइप्ञ बनाई हुए इससे टाइप की दोरी मिलती है आपको का पाइप में के लिए तो य safra को ऐसे फो लिए और तो इसी बादर को सिलाई करनी है मैं फिर से बता रहा हुँ सबसे पहले आपको फोल्ड करना है फिर सेकंड फोल्ड करके दोरी को बॉर्डर पे लेना तिये बॉर्डर पर आ गई अब यहां पर देखिए इस दोरी को हमें इसे बॉर्डर पर रखने है तो आप यह देख सकते एकदम पास से इस ब्लॉक में देखिए दोरी का शेप आ गया यहां पर गोल शेप हो गया तो इसके बॉर्डर पर हम स्टीच करेंगे यह पाइपिंग का थ्रेड नहीं होने के बाद भी हम पिको से स्टा करेंगे इसके बॉर्डर पर जा रहा है काफी नज्जीक से जा रहा है इसे थोड़ा शांती से चलाना इसलिए कि काफी कपला लूज ना हो और टाइट पोजिशन में जाएगी तो एकदम टाइट पाइपिंग बनेगी यह हो रही है हमारी पाइपिंग में यहां तक ही चल इस फूट को भी निकल ना है निकल दिया हमने तो राइट में लगाया था अभी यूज करना आपको लेफ्ट में तो इस साड लेफ्ट साड इसमें अभी क्या होगा कपड़े का डाइरेक्शन चेंज हो जाएगा मैं सबसे बिल आपको एक बर रिमाइंड बता दू कि मैंन अगर आपको इस पर जिप कभी लगा ना हो तो आप इस पर जिप भी लगा सकते हो सेम प्रोसेश है वाकि कुछ नहीं तो यह हो गया चार नमर का फूट इसे भी निकल दिया अब आएंगे लास्ट फूट पर तो लास्ट फूट पर हमारा है बटन स्टीज जैसे कि हमने गाज बनाया तो अभी आती है बारी बटन लगाने के तो सबसे पहले इस प्लेट का नाम मेरा आपको बदा तो इससे केते डार्निम फूट जभी आपको बटन लगा नहों तो अगर ना हो तो बटन आपका नहीं लग पाएगा अगर लग भी जाएगा तो इस प्लेट को सिर्फ इस प्लेट के अंदर प्रेश करना है तो हम ऐसे यहां पर लेकर और यह प्रेश हो गया यह प्लेट लगे उसके बाद बारी आती है इस फूट की इससे कहता है बटन फू निकल देना इस आप किया बार अभी इसकी बार इसके यू शेब दिया हुआ है इस को का फोशन उसकी नीचे जाएगा इसे अंदर से लेते हैं यह लग जाता है अभी तो अच्छी एडवांस है तो इसलिए तो आपको दूसरा भी आए सकता है जिसे नॉर्मल लगाते वेसी मिल जाएगा तो पहले था इसलिए अभी यह साथ था तो अभी यह लग गया उसके बाद आपको नीचे का थ्रेड पहले अफ करना है कि अगया तो आएंगे पटन की उपा सबसे पहले सिलेक्टर में आपको बता दू कि बटन अगर आपको लगाना तो क्या-क्या सिलेट करना पड़ता है वह बता दो यहां पर आप देख सकते हैं दो रेगुलर सिल आईगी यह तो इसमें जो फर्स्ट है वह सेंटर में चलती ह देखिए काफी लेफ सेट में बराबर और यह जो आएगी पोजिशन इसका आएगा लेंद जीरो पे तो सिलेक्टर में आपको लेगुलर सेकंड नमबर की सेले और लेंद में रखना आपको जीरो पे तो आईए अभी बटन की बारे देखिए सबसे पहले यहां पे मैंने बटन रखती है बटन पर दिये ऊगे चार होल सबसे पहले जो उपर के दो स्टीच होंगे फिर नीचे के दो स्टीच होंगे तो नीडल की पोजिशन अगर राइट में तो सबसे पहले राइट वाले होल में आपको डाउन करने है तो इससे अब किया बटन को अंदर देखि है अभी हमें जाना है left पे तो हम आते शुलेकटर पर तौब से इस ने तो आपको धीजान धीज़्िफ्टर अब कर दो केने अभी तरीए इस डीक गुमाओं यह तो प्लेख आप जैसे घुमाऊगे तो यह जिग-जग में कनोट होने के बाद आ गया लेफ पर पतलब यह लेफ और राइट यह दो बार हाथ से इसलिए चेक करना है कि आप तो बटन तूटे ना अभी चेक होने का अम एक्सेलेटर स्टार्ट करेंगे लेफ राइट लेफ राइट करके बट अभी इसे में फिनिशिंग करके फिर से बता दूंगा अब कर देखें यह हो गया आपका बटन स्टिच काफी पक्के से लग गया है पीछे नीची साइड भी लॉक गया तो यह थे हमारे सारे फॉंक्शन तो मैंने सबसे पहले आपको बता है रेगुलर का फूट में क्या- विको भी वह गया था यह चारनोंबर फूट मेंने आपको बता दियासर पर टंड ऑडीering के लिए उग्ध और यह यह सिंग्ल्यकर कर बेसियrill से बरत समेंडिरीक्शन नहीं के बारत में बता दिया किसी क्वेए में आपको पर स apenas म कोई जानकर है आपको चाहिए या मचिन पर्चेस करना है तो आप सब्सक्राइबर में कमेंट कर सकते हो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कर